Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi. Welcome to Share Market with Neha Sethi. So friends, आज हम बात करेंगे कि आज कौन से सेक्टर सबसे ज़्यादा टूटे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी एफएमसीजी सेक्टर आज सबसे ज़्यादा क्रैश हुआ है और फ्रेंड्स ये अभी और क्रैश हो सकता है। एंड फ्रेंड्स इसीलिए आपको F M G F M C G sector में बहुत गिरावट देखने को अभी मिल सकती है और आज भी गिरावट थी। तो आपको कौन से सेक्टर्स अवॉइड करने चाहिए, उसमें है auto sector and FMCG sector. तो ये दो सेक्टर्स आप अवॉइड कर सकते हैं, यहाँ भी करेक्शन देखने को मिलेगी। कंसिडर किस सेक्टर को कर सकते हैं, आईटी सेक्टर फ्रेंड्स कंसिडर कीजिए। फार्मा में आप डिविस लैब को कंसिडर कर सकते हैं, इसमें आपको एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। एफएमसीजी सेक्टर, ऑटो सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग होगी अभी। टेक महिंद्रा में आज एक अच्छी रैली देखने को मिली थी, अच्छी रैली में था, तो टेक महिंद्रा में हम एक पॉजिटिव रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कल मार्केट बंद है फ्रेंड्स, सो अब परसों की मार्केट में कैसा परफॉर्म करेगी निफ्टी, बैंक निफ्टी कैसा होगा, ये हमें कल की जो ग्लोबल अमेरिका की मार्केट है उसमें कल क्या होगा उससे पता लगेगा। तो इस ये आपको मैं वीडियो के थ्रू ज़रूर बताने वाली हूँ, तो इसके लिए आपको कल का वेट तो फ्रेंड्स करना ही पड़ेगा, बिकॉज आज अमेरिकन मार्केट कैसे परफॉर्म कर रही है उससे हमें इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, बिकॉज कल हमारी इंडियन share market क्लोज है, हॉलीडे है, आप सबको पता है। तो इसके लिए परसों मार्केट कैसे परफॉर्म करेगी ये वीडियो मैं आपको कल ज़रूर बताने वाली हूँ, तो आपको बेल बटन प्रेस करके रखना है। फ्रेंड जो लोग ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए ये वीडियोस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इसी से तो आपको पता लगेगा कि निफ्टी और बैंक निफ्टी किस साइड मूवमेंट लेगा, तो आप उसी अकॉर्डिंग कॉल कंसिडर करेंगे या पुट कंसिडर करेंगे, ये उसको आपको पता लग सकता है बहुत ईजिली। फ्रेंड्स पीएसयू बैंक्स की बात करें तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा सेक्टर चल रहा है पीएसयू बैंक्स का, वही सेक्टर यही सेक्टर चल रहा है बैंकिंग सेक्टर में। आईसीआईसीआई बैंक ने आज भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। एक ही सेक्टर चल रहा है फ्रेंड्स इस टाइम पे, वो है बैंकिंग सेक्टर, दूसरे सारे सेक्टर्स रेड में हैं, आपको पता है। अब अमेरिकन मार्केट अच्छी थी, बट हमारी इंडियन मार्केट आज क्यों अच्छा परफॉर्म नहीं किया? तो फ्रेंड्स मॉर्निंग में मार्केट फ्लैट थी, ग्रीन भी हुई है मार्केट, लेकिन लास्ट वन आवर में वॉलेटाइल हो गई है। एंड उसका रीज़न क्या है कि डाउ फ्यूचर जो है वो 150 पॉइंट्स नीचे आ गया था। यस, डाउ फ्यूचर्स 150 पॉइंट्स नीचे आ गया था, तो उसी रीज़न से हमारी इंडियन share market भी लास्ट वन आवर में एक डाउन ट्रेंड में चली गई। एंड फ्रेंड्स जो डॉलर इंडेक्स है वो एक फ्लैट परफॉर्म कर रहे थे, ये भी एक रीज़न है। लास्ट टू डेज से अमेरिकन मार्केट में तेज़ी थी, बट हमारी share market आज क्यों गिरी है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा करेक्शन हो चुका था, बहुत ज़्यादा मार्केट गिर चुकी थी, तो थोड़ा सा रिकवरी हुआ है। अब आप समझ गए कि लास्ट वन आवर में हमारी मार्केट आज वॉलेटाइल क्यों हुई, क्यों गिरी, उसका रीज़न है डाउ फ्यूचर्स 150 पॉइंट्स नीचे चला गया था। सो, किस सेक्टर्स पे आपको फोकस करना है फ्रेंड्स, आप आईटी सेक्टर फोकस कर सकते हैं, आप बैंकिंग सेक्टर फोकस कर सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर में आपको हमेशा बेस्ट शेयर बता रही हूँ आईसीआईसीआई बैंक, एमसीएक्स को आप कंसिडर कर सकते हैं, बट आपको अवॉइड नहीं करना है। फ्रेंड्स आप एफएमसीजी सेक्टर अवॉइड कीजिए, यहाँ प्रॉफिट बुकिंग होगी। आप जेएसडब्ल्यू स्टील अवॉइड कीजिए, उसके नंबर्स बहुत ही बेकार आए हैं।
वो नीचे जा सकता है और ऑटो सेक्टर को भी आप अवॉइड कर सकते हैं। सो, अब मेन चीज़ ये है कि परसों निफ्टी बैंक निफ्टी कैसा परफॉर्म करेगा, इसके लिए कल एक वीडियो आ जाएगी आपके लिए कि निफ्टी कैसा परफॉर्म करेगा। तो आपको बस बेल बटन प्रेस करना है और जैसे ही वीडियो आएगी मैं आपको वैसे ही बता दूंगी। इंडियन रुपीज़ की बात करें तो वो भी आज सिक्स पैसे, छः पैसे वीक हुआ है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब फ्रेंड्स अमेरिकन मार्केट कल जैसा परफॉर्म करेगी उसी के अकॉर्डिंग इंडियन मार्केट को हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको वीडियो के थ्रू ज़रूर बता दूंगी। आज अराउंड 800 शेयर पॉजिटिव रिटर्न दे रहे थे और 1100 शेयर्स नेगेटिव रिटर्न दे रहे थे, तो जो नेगेटिव रिटर्न दे रहे हैं वही शेयर ज़्यादा थे फ्रेंड्स। मैंने आपको कल की वीडियो में आईसीआईसीआई बैंक को कंसिडर करने को बताया था, जिन्होंने किया होगा ऑलरेडी प्रॉफिट में होंगे एंड आईसीआईसीआई बैंक के नंबर्स काफ़ी अच्छे आए हैं। सो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हो। नेक्स्ट कोई भी अपडेट आता है डेफिनेटली बताने वाली हूँ। कोई भी stocks अगर न्यूज़ में आते हैं तो फ्रेंड्स वो भी बताने वाली हूँ। तो चैनल को क्या है फर्स्ट टाइम विजिट प्लीज़ कर दीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो अच्छी लगी हो लाइक एंड शेयर कर दीजिए एंड बेल बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you so much.